दोस्तो आज मैं आपके साथ शेह करूँगी सुरिन की अचार की रेसिपी ये रेसिपी मेरी मा का है तो यहाँ पर मैंने 2 kg हरी मिर्च लिया हुआ है जिसे हमने साफ पानी से 2-3 बार धो लिया था अभी इसके हम उपरे हिस्से को यानि कि इसके हम डंठल को इस तरीके से इसी तरीका कितना जादा अच्छा होता है सारे मिर्च को हम धूप में आदा घंडा के लिए इस तरीके से छोड़ देंगे दियान रहे कि जो मिर्ची है वो ओवरलाप ना हो इसमें बिल्कुल भी मौश्यर नहीं होना चाहिए जितने भी पानी इसमें है वो सारा सूख जाना चाहिए अचार बनाने के लिए हमें किसी भी चीज में पानी का उप्योग नहीं करना होता है वर नहीं तो अचार का जो सेल्फ लाहिफ है वो बहुत ही कम हो जाता है मदद से इस तरीके से आप अध्रक को अच्छे से छील लेंगे दोस्तों जितना हमारे पास सुरर रहेगा उतना ही हमें अध्रक तेल और जो हरी मिर्च लेनी है इस तरीके से हम बढ़िया से अध्रक को छील लेते हैं यह देखिए यह हमने सारा अध्रक को इस तरीके से छेल लिया दोस्तों हमारे भासा में तो जिमिकंद को हम सुरन या ओल बोलते हैं आप बताए कि आपके भासा में इसे क्या बोलते हैं कमेंट करके बताएएगा मुझे अब हम अध्रक को भी धूप दिखा देते हैं तो इसे भी हम आदे से एक घंटे के लिए धूप में डाल देते हैं फैला देह से किसी भी चीज ने में मुआश्चर बिलकुल ले चाहिए यहाँ पर मैंने सुरन लिया हुआ है यह सुरन दो केजी है जैसे कि मैंने बताया था कि हमें सब चीजों की क्वांटिटी एकवल चाहिए सुरन को हम इस तरीके से छील लेंगे ध्यान रहे कि आप सुरन को गलप्स लगा करी उसको छीले वरना हाथों में बहुत जादा खुजली हो जाएगी और बरदास्त नहीं करने पाऊगे तो क्योंकि हम देसी आदमी है तो हमने तो पॉलोथिन से ही काम चला लिया तो आप गलप्स लगा ले उसके बाद ही इसे आप छीले इस तरीके से हमने सुरन को छील कर और उसको इस तरीके से काट लिया था तो दोस्तो आप जरूर डप्स लगा है वरना आप उचलते कुदते परशान हो जाओगे बहुत खुजली होती है आतों में या फिर आप तेल लगा कर भी उससे छील सकते हो यह हम सुरन को लूक वाम वाटर से साफ करेंगे यह से अच्छस साफ कर लेते हैं कि दोस्तों अगर आप इस तरीके से सुरन का अचार डालेंगे तो अचार जो है वो एक साल सी ज्यादा चलेगा और आप उसे खाते रगा खराब नहीं होगा इस तरीके से हम एक छन्नी वाले ऐसे डाली में इसे निकाल लेते हैं सुरन को हम निकाल लिए और इसे भी हम एक घंटे के लिए धूप में रख देते हैं तो हम इसे फैला देते हैं दोस्तो हमें सारे चीज़ों को करीबन एक घंटे के लिए धूप में रखना है एक घंटे के बाद हम यह देखिए, मैंने हारी मिर्च को उठा लिया, थोड़ा सोखने के बाद जो उसका कलर है वो बदल जाता है, उससे कोई फरेक नहीं पड़ेगा, यह सूरन भी हम निकाल लिए, और अध्रग भी, आप हम पीशते हैं, तो मैं मिकसर में ही पीश रही हू याद रहे कि हमें हर चीज को तेल से ही पीशना है, तो यह देखिए, हमने इस अच्छे से ग्राइंड कर लिया हरी मिर्च को, इससे हम निकाल देते हैं, आप मिकसर में आसानी से इसे ग्राइंड कर सकते हो, अध्रग को भी हम स्रेम प्रोसेस से ग्राइंड कर लेते हैं, हम हमें हर चीज को तेल से ही पीछना है तेल डालकर ही उसे हमें ग्राइंड करना है यह देखिए थोड़ा सा धरदरा ही ग्राइंड करें एकदम एकदम फाइन पिस्ट ने त्यार करनी है हमें इसे भी हम निकाल लेते दोस्तों इसे तरीके से हम सारे अधरब और सारे हरी मिर्श को ग्राइंड कर लेंगे अब यहां पर मैं सुरन को भी ग्राइंड कर लेती हूं तो इसके हम छोड़ा छोड़ा पीस कर लेंगे और तेल से इसे भी हम पीस लेंगे यह देखिए ग्राइंड हो चुका है इसे भी हम निकाल लेते हैं तो यह मैंने तीनों चीजों को एक थाली में इस तरह के से निकाल लिया हुआ है अब हम चलते हैं आगे की प्रोसेस की ओर तो यहाँ पे एक बड़ा सा पतिना लेंगे इसमें मैं डाल रही हूँ अमचूर पाउडर यह 800 ग्राम अमचूर पाउडर है यानि की एक पाउ इसे हम खटाई भी बोलते हैं अब अब 800 ग्राम हम ले डालते हैं नमक तो दोस्तों 2 केजी सुरन में हम सब कुछ एक एक पाउड डाल रहे हैं अब हमने जो ग्राइंड करके रखा हुआ था अद्रक मिर्ची और सुरन का सुरन को उसे हम उसे भी हम डाल देते हैं इसमें दोस्तों अगर आप लेसन खाना पसंद करते हो तो आप इसे भी ग्राइंड करके डाल सकते हो इसमें हम एक लिटर तेल और डाल देते हैं और एक लिटर तेल हमारा जो हम अपने ग्राइंड किया था उसमें हमारा लग गया था तो अब हम सबी चीजों को अच्छे से बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेते हैं दोस्तों बहुत ही इजी स्टेप है और बहुत लॉंग लास्टिंग है अचार खराब नहीं होगा इसमें कोई भी सिर्का या किसी वी चीज की जरूत नहीं पड़ेगी आपको तो अचार हमारा बनकर तयार है आप इसे स्टोर कर ले किसी भी कंटेनर में और अराम सही से आप खाते रहे हैं दोस्तों इसे सेट होने में अभी चार दिन लगेगा क्योंकि सुरन जो है वो थोड़ा सा काटता है वो छीलता है तो आप इसे तुरंत नहीं खाए चार-पांस दिन के बाद जब अम्चूर में सब चीज चास से मिक्स हो जाएंगी तभी आप इसे सर्फ जीज और तो आप इसे इस तरके से मिक्स करके स्टोर कर ले और फिर चार पांस दिन के बाद इसे आप खाना शुरू कर सकते तो दोस्तों कैसे लगी आपको यह रेसिपी मुझे बताईएगा मिलते हैं नेक्स्ट वेडियो में धन्यवाद